आज गौरी और शिव की शादी थी, लेकिन उनकी शादी में एक बिन बुलाया मेहमान भी आया था, इंस्पेक्टर काली। उसके साथ एक लड़का भी था। दुल्हन को देखकर वो कहता है, यही है वो लड़की जिसने मेरा सब कुछ लूट लिया। You are under arrest Gauri. लेकिन ये तो मेरी होने वाली बीवी है। होने वाली ना, शादी हुई तो नहीं अभी। और तू शुक्र मना, तेरी शादी अभी तक नहीं हुई, नहीं तो ये लड़की तुझे भी नहीं छोड़ती। तेरी हालत भी इस लड़के जैसे ही हो जाती। लेकिन इसने किया क्या है? ये लुटेरी बहू है, शादी का नाटक करके सबको लूट लेती है। इंस्पेक्टर काली की बात सुनकर दूल्हा और बाकी के सारे रिश्तेदार दंग रह जाते हैं। फिर वो गौरी और उसके साथीदारों को पुलिस स्टेशन लेके जाती है और इंक्वायरी चालू हो जाती है। क्या रे, तुझे बड़ा मजा आता है सबको लूटने में? वैसे दिखने में तो तू काफी खूबसूरत है, इसीलिए सभी लड़के तेरे झांसे में आते होंगे। क्या मिला तुझे ये सब करके? अब तू खुद बोलेगी या सच में उगलवाऊं? हमारे पास काफी तरीके होते हैं, एक चमाट पड़ेगी ना तो तोते की जैसे बोलने लगेगी। कैसे फंसाया तूने सागर को? पहले तो हमने इस शहर में रहने वाले सारे रईस लड़कों की लिस्ट बनाई, उनमें से कुंवारे लड़के चुने और उन सब में से हमने सागर को चुना। लेकिन सागर ही क्यों? वो थोड़ा लड़कियों के मामले में भोला था, आसानी से फिसल जाता। <laughs> फिर क्या हुआ? जैसे प्लान बना था वैसे मैं सागर की नज़र में आने लगी। जहाँ जहाँ वो जाता मैं भी वहीं जाने लगी। उसे मैं ऐसे जताती थी कि मैं वहाँ पहले से हूँ। वो मुझे हमेशा ताड़ता रहता। फिर वो मेरे पीछे पीछे आया करता था। उस बेवकूफ़ को ये लगता था कि वो मेरा पीछा कर रहा है, लेकिन उसे क्या पता कि वो सब हमारा ही प्लान था। वैसे कुछ भी कहो, तेरा प्लान तो बड़ा अच्छा है, बड़ी शातिर है तू। फिर क्या हुआ आगे? फिर एक दिन मैं मंदिर गई थी, वहीं पे आके उसने मुझसे बात की। वो हमारी पहली मुलाकात थी। उसके बाद बातें हुई, हम लोग घूमने फिरने लगे। वो मुझ पर पूरी तरह लट्टू हो गया था। फिर क्या हुआ? फिर एक दिन उसने मुझे प्रपोज किया, कहा, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ गौरी, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। मैं भी तुमसे शादी करना चाहती हूँ सागर, लेकिन मेरे माता पिता नहीं मानेंगे। मेरे पापा तो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। तो मैं करता हूँ ना तुम्हारे पापा से बात। मैं मेरे मम्मी पापा को लेकर आता हूँ तुम्हारे घर। अरे नहीं नहीं, अगर तुम आए तो मेरा घर से निकलना बंद हो जाएगा, हम दोनों फिर कभी नहीं मिल पाएंगे। तो अब हम क्या कर सकते हैं? मेरे पास एक रास्ता है। मेरे चाचा जी है जो हमें इस शादी में मदद कर सकते हैं।
आखिर बाद में पापा को तो मानना ही पड़ेगा। एक बार शादी हो जाने दो, फिर हम दोनों मिलके उनको मनाएंगे। आखिर कितने दिन नाराज़ रहेंगे अपनी लाडली से। हाँ सही कहा तुमने, ये अच्छा रहेगा। तो तुम्हारे चाचा जी से कब मिल सकता हूँ मैं? आज ही मैं उनसे बात कर लूँगी, तुम शाम को मेरे घर आ जाना। फिर सागर मेरे चाचा के घर आता है और उनसे बात करके वो उन्हें मना लेता है। चाचा जी ने पहले नाटक करने का प्लान बनाया था, बाद में वो शादी के लिए मान जाते हैं। फिर अच्छा सा मुहूर्त निकालकर हमने मंदिर में शादी कर ली। शादी में बस गिने चुने लोग ही थे। हमारी शादी होने की वजह से सागर बहुत ज़्यादा खुश था, क्योंकि उस बेचारे को क्या पता था कि तू ऐसी हरकतें करने वाली है, उसका पूरा घर लूटने वाली है। फिर क्या हुआ? मैंने शादी के पहली रात में सभी घर वालों के खानों में दवाई मिलाकर सबको बेहोश कर दिया और घर का सारा सोना और कीमती सामान लूटकर वहाँ से रफू चक्कर हो गए। कितनी बेशरम लड़की है तू, बता ऐसे रही है जैसे कि कोई तीर मारा है। सारा दोष तेरे माँ बाप का है, उनकी ही दी गई सीख होगी। वो भी यही काम करते हैं क्या? कहाँ है तुम्हारे माँ बाप? मुझे कुछ भी कहो मैडम, लेकिन मेरे माँ बाप के बारे में एक शब्द भी मत निकालना। अपने माँ बाप का नाम सुनते ही बड़ी मिर्ची लगी तुझे। अगर उनकी इतनी फिक्र है तो ये सब क्यों करती है? हर जगह अपनी झूठे नाम बताती रहती है। खुद का असली नाम भी पता है क्या तुझे, या माँ बाप की तरह अपना नाम भी भूल गई? मेरा असली नाम शालिनी है। मैं भी एक इज्जतदार खानदान की लड़की थी। मेरे माँ बाप भले ही गरीब थे, लेकिन उन्होंने मुझे बड़े अच्छे संस्कार दिए थे। वो मुझसे बहुत प्यार करते थे। मेरी भी शादी तय हुई थी, पर उस बेचारे को भी तूने लूट ही लिया होगा। नहीं, उसने मेरा सब कुछ लूट लिया। शादी के लिए पापा ने खेत बेचकर पाँच लाख रुपए दहेज दिए थे। पापा बहुत खुश थे कि मेरी शादी होने वाली थी, लेकिन शादी से एक दिन पहले लड़के के बाप ने और दहेज की मांग की। अब मेरे पापा के पास देने के लिए कुछ भी नहीं था। एक पल में ही मेरी सारी खुशी दुख में बदल गई। बेटा तू फिक्र मत कर, मैं कोई ना कोई रास्ता ज़रूर निकाल लूँगा। तेरी शादी हम धूमधाम से करेंगे। लेकिन पैसों का इंतज़ाम ना होने की वजह से मेरे मम्मी पापा ने फांसी लगा ली। और बस उस दिन से मैंने ठान ली कि शादी हो ना हो, लेकिन मैं बदला ज़रूर लूँगी। इसीलिए तू भोले भाले लड़कों को लूटती है? आपको लड़कों पे तो तरस आ रहा है, लेकिन क्या मैं भोली नहीं थी? इसमें मेरी क्या गलती थी? दहेज ना दे पाना, क्या ये मेरे माँ बाप की गलती थी? तेरे साथ जो हुआ वो गलत था, लेकिन तू अब जो कर रही है वो भी कोई सही रास्ता नहीं है। हाँ, मैं जानती हूँ कि जो मैं कर रही हूँ वो गलत है, लेकिन मुझे इस बात की खुशी है कि मेरी वजह से आज कई लड़कियाँ पढ़ लिख पा रही हैं।
मैं इन लूटे हुए पैसों का आधे से ज़्यादा हिस्सा दान कर देती हूँ। ये सुनकर इंस्पेक्टर काली शौक हो जाती है। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि लुटेरी बहू मुजरिम थी या मसीहा, लेकिन एक चीज़ तो समझ आ रही है कि दहेज की इस प्रथा का अंत होना चाहिए ताकि कोई और लुटेरी बहू पैदा ना हो।